नमस्कार दोस्तों, मैं पवन आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बोर्ड के सभी छात्रों के लिए लेकर आया हूं सबसे बड़ी खबर। तो दोस्तों, जैसे कि आपकी तीन मार्च से आपकी जो बोर्ड की परीक्षाएं होना संभावित है, लेकिन वो परीक्षाएं आपकी आगे जाकर स्थगित हो सकती है। वो क्यों, तो चलिए जानते हैं पूरी खबर के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, सीकर भास्कर का ई पेपर है। सबसे पहले मैं बता दूं प्रूफ के लिए छब्बीस जनवरी दो हज़ार बाईस ये आज ही का ई पेपर है, दैनिक भास्कर। बोर्ड की प्रायोगिक परीक्षा पर निर्णय फरवरी में, अभी तीन मार्च से प्रस्तावित है मुख्य परीक्षा। यानी दोस्तों, जो एक तरह से निर्णय होने वाला है बोर्ड की परीक्षा पर, वो फरवरी में होने वाला है और अभी तक तो वो तीन मार्च से प्रस्तावित होना ही एक तरह से संभावित बताया जा रहा है। साथ में दोस्तों यहाँ पर पढ़ सकते हो कि तीन मार्च माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर की दसवीं बारहवीं की परीक्षाएं प्रस्तावित है, लेकिन कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर के चलते स्थगित की गई प्रैक्टिकल परीक्षाओं। आप सभी को मालूम है कि सत्रह जनवरी से होने वाली सभी प्रैक्टिकल परीक्षाएं एक तरह से स्थगित कर दी गई थी और वो इसीलिए स्थगित स्थगित की गई थी दोस्तों, क्योंकि जो कोरोना की तीसरी लहर थी वो काफ़ी एक तरह से प्रभावी हो रही थी सभी बच्चों के ऊपर। इसकी वजह से सभी छात्रों के हित में देखते हुए जो प्रैक्टिकल परीक्षाएं है आपकी जो सत्रह जनवरी को होने वाली थी उनको आगे स्थगित कर दिया गया था। लहर के चलते स्थगित की गई प्रैक्टिकल परीक्षा की तारीख अभी तक तय नहीं हुई है। पिछले साल भी कोरोना की वजह से प्रायोगिक परीक्षाएं तय शेड्यूल पर नहीं हो पाई थी। बता दें इस बार सत्रह जनवरी से प्रायोगिक परीक्षा होनी थी। एक बात तो क्लियर है, सत्रह जनवरी से आपकी प्रायोगिक परीक्षा होना तय थी। दूसरी बड़ी बात यह है कि जो शहरी इलाकों के जो एक तरह से स्कूल है वो इकतीस जनवरी तक बंद है, यानी तीस जनवरी तक बंद है। तो आप सभी सोच सकते हो जो उनकी प्रैक्टिकल परीक्षाएं हैं उनमें होने में काफ़ी टाइम लग सकता है। अभी तक कोई डेट भी घोषित नहीं की गई है। वैसे गाँव में तो स्कूलें चल रही है, लेकिन जो शहरों की स्कूलें हैं वो बिल्कुल एक तरह से बंद है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने प्रायोगिक परीक्षा की नई तिथियां घोषित नहीं की है। दरअसल शहरी क्षेत्र में 30 जनवरी तक स्टूडेंट्स के लिए स्कूल बंद है। ऐसे में फरवरी में स्कूल शुरू होने के बाद मौजूदा हालात के अनुसार बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षाओं की तारीखों पर फैसला लिया जाएगा। आमतौर पर बोर्ड की प्रैक्टिकल परीक्षा हर साल जनवरी फरवरी माह में ही होती है, लेकिन कोरोना संक्रमण के चलते ये परीक्षा इस समय पर नहीं हो पा रही है। पिछले साल जनवरी के बजाय यह परीक्षा अप्रैल में आयोजित की गई थी। हालांकि बोर्ड यह पहले ही तय कर चुका है कि पिछली बार की तरह प्रैक्टिकल परीक्षा स्कूल स्तर पर ही होगी, लेकिन यह परीक्षा इस फरवरी में होगी। स्कूल स्तर से आप समझ गए होंगे कि जो बाहर से एक्सटर्नल आता है वो आपकी बाहर नहीं आने वाला, आपकी जो टीचर है वो या आपकी बोर्ड की परीक्षा है लेने वाले हैं। मुख्य बोर्ड परीक्षाओं के बाद इसका निर्णय फरवरी में ही किया जाएगा। फरवरी में प्रायोगिक परीक्षा का शेड्यूल सामने आने के बाद ही मुख्य परीक्षा की तारीखों की अनुमानित जानकारी स्टूडेंट्स की पता चल पाएगी। अगर फरवरी में भी प्रायोगिक परीक्षा का आयोजन नहीं होता है तो मुख्य परीक्षा समय पर ही होती है। तो ऐसी स्थिति में प्रैक्टिकल Exam main Exam के बाद भी किए जा सकते हैं। अगर सरकार को लगेगा, अगर बोर्ड को लगेगा कि जो प्रैक्टिकल परीक्षा है वो लेट हो रही है और इनकी वजह से जो मुख्य परीक्षा है वो भी आगे जाकर स्थगित हो सकती है प्रैक्टिकल परीक्षाओं की वजह से, तो वो प्रैक्टिकल परीक्षाएं मेन मुख्य परीक्षा के बाद में भी लेना सही समझेंगे। तो I hope दोस्तों आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा और मुझे आशा है कि ये जो खबर मैंने बताई है वो आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। तो आप और भी बारीकी से पढ़ने के लिए आप इसको टेलीग्राम पर देख सकते हो, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, अगर कोई भी आपका डाउट है स्टडी से रिलेटेड या अपनी बोर्ड परीक्षाओं से रिलेटेड तो आप मुझे वहाँ पर फॉलो करके डीएम कर सकते हो, यानी डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो, मैं आपको ज़रूर वहाँ पर रिप्लाई कर दूँगा। तो बस आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।